वो जो मुग्धता, वो जोग माया द्वारा भगवान वो लीला रस आस्वादन करे। मान लीजिए राधा रानी को पट्टी बांध दिया, राधा रानी कृष्ण को पट्टी बांध दिया vrindavan में, दिव्य दिव्य नित्य गोलोकधाम में, vrindavan में अब खेल रहे हैं, आंख मिचोली खेल रहे हैं, कृष्ण को पट्टी बांध दिया। हम लोग कू करेंगे तो तो हमको ढूंढ के निकाल लेना। निवृत रजनी, चंद्रिमा रजनी, ये चंद्र नहीं, वो दिव्य चंद्र, वो लीला के लिए, लीला बिंदु, वो आनंदमय है, वो ऐसे नहीं जरूर उपाय चंद्रमा नहीं, वहाँ लीला। आप कृष्ण पट्टी खोल के अब ढूंढ रहे हैं कहाँ कौन सखी है, कहाँ राधा रानी है, ढूंढ के पकड़ लेंगे तो बस जीत गया, नहीं पकड़ पाए तो हार गया, हाँ, है ना। आप सखियां क्या करते हैं, कृष्ण को ढूंढ ढूंढ करके, जंगल तो सरोरित वन, दिव्याति दिव्य वृंदारण्य। आप ये सखी लोग क्या किए हैं, वो जो अलग अलग चूर्ण चुन चुंदरी है ना, किसी का लाल रंग, किसी का चुंदरी नीला रंग, कहीं पीला रंग, कहीं हरा रंग, अलग अलग सखी का अलग अलग चुंदरी है ना। तो एक सखी सखी क्या करते हैं, आपस में चुंदरी को बदल लेते हैं। हम्म चुंदरी को बदल लिया, हाँ, बदल करके थोड़ा सा जानबूझ करके एक झलक ऐसे जंगल में ऐसे दिखा दिया, कृष्ण जैसे कुछ जानते नहीं है, हाँ, कृष्ण समझ गए, वो लाल रंग की चुंदरी दिखाई दिया, वो ललिता सखी चुप चुप जा करके पकड़ लो ललिता सखी, हम जान गए हैं। हाँ, सखी तो पहले से वो चुंदरी तो मान लो दूसरा का चुंदरी, उसका चुंदरी तो दूसरे ले लिया, पकड़ लिया पीछे से, देखा तो अरे ये तो ललिता नहीं, ये तो चित्रा है। <laughs> ए, ऐसा ये लीला है। यहाँ अगर सर्वज्ञ शक्ति भगवान, ये लीला है। लीला इसको ही कहते हैं आनंद लीला। ये अगम्य चिंता के अगम्य, मन बुद्धि के अगम्य, ये कृपा साध्य अनुभव वेद्य, ये मन बुद्धि के द्वारा वहां प्रवेश करना कदापि संभव नहीं है। ये तो एक दिग्दर्शन मात्र। ये तो इस तरह से मान लो जुगल किशोर बैठे हैं vrindavan, यहाँ साधक दासी जो है गुरु रूपा सखी मंजरी के साथ स्वरूप प्राप्त करके वो नित्य काल के लिए मायामय संसार चक्र से मुक्त होकर अब दिव्य स्वरूप प्राप्त करके दिव्य vrindavan में पहुंच गए हैं। अब राधा रानी देख रही है टकटकी लगा करके, एक नई सखी आई है। राधा रानी बार बार उस सखी को देख रही है, एकदम निहार रही है और आंख छलछला रही है राधा रानी की, और कुछ नहीं दिख रही। राधा रानी उस सखी की तरफ दिख रही है, वो जो नई सखी भौम लोक से जो साधन करके वहां पहुंची है। और वो सखी जो है नई जो गई है, रो रही है, अश्रुधारा बह रही है।
माने अनंत काल, अनंत काल, अंतहीन काल संसार मायामय चक्र में स्वरूप विस्मृत होकर के भगवत अंश जीव विनाशी। देखो कि किस तरह से कि दुखमय संसार स्वप्नमय, इसमें भ्रमित होकर के कितना दुख उठाए, ठिकाना नहीं, परापार नहीं, दावानल पीड़ित तो हो रहे हैं, फिर भी उसके पीछे भाग रहे हैं। उसमें सुख है, सुख है जान करके मिलता नहीं, सुख है नहीं। अनित्यम सुखं लोकमिमं प्राप्य भजस्व माम, यहाँ सुख है नहीं, सुख होता नहीं, किसको मिला नहीं, किसको मिल नहीं सकता है, फिर भी उसके पीछे अनादिकाल से भाग रहे हैं, मिलेगा मिलेगा, अभी नहीं मिला आगे मिलेगा, अभी नहीं मिला आगे मिलेगा। तो जब वो उस स्थिति में पहुंच जाती है, तो जब जाती है नित्य लीला में, तो वो देखती है जी वही राधारानी हमारे अनंत काल के साधना का फल स्वरूप आज हमारे सामने पूर्ण आनंदमयी अखंड आनंद सिंधु राधारानी विराजमाना है। तो अजस्र धारा में रोती है राधारानी भी आंख छल छला जाती है। और नई सखी आई है, ललिता को कहती है, ललिता ये नई सखी जो आई है ये कौन है? इसको देख करके हमारा मन बहुत आकर्षित हो रही है, बड़ा मन को बहुत खींच रही है, हमने तो कभी देखा नहीं ये सखी को, ये नई सखी कौन है, परिचय ऐसे नहीं। तो ललिता सखी देखती है गुरु रूप सखी मंजरी की तरफ। गुरु रूप सखी कहती है मेरी है, माने इशारा में कहती है मेरी है, ये मेरी है। परंपरा, गुरु परंपरा से वो साधन पद्धति मिलता है ना। तो जा करके ललिता जी कहती है जो ये वो सखी है उनका ही कृपा पात्र। अच्छा, तो अब परिचय हो गया जो हमारा ही गुट का। हाँ, जुथेश्वरी कौन है? ललिता, विशाखा, चित्रा, इंदुलेखा, चंपकलता, रंगदेवी, तुंग विद्या, ये सब जुथेश्वरी है, उनके जूत है, गुट है। ललिता सखी के अलग जूत, चित्रा सखी के अलग जूत, विशाखा सखी का जूतेश्वरी है। वो तदनुसार साधन करके वो जूतेश्वरी उनके माध्यम से वहां जाते हैं। फिर फिर राधा रानी बोलते जल्दी बुलाओ उसको, बुलाओ। फिर रूप मंजरी, रति मंजरी, विलास मंजरी ये है, ले जाते हैं, गुरु रूपा सखी पकड़ा देते हैं। फिर जा करके ललिता सखी या जो ज्योतिश्वरी है उनके हाथ में दे देते हैं, वो ले जाते हैं राधा रानी के पास। फिर वो तो खूब रोती है, खूब रोती है, खूब रोती है, खूब रोती है, आनंद अश्रु, अखंड आनंद, माने वो आनंद अनादिकाल संसार चक्र में मायामय स्वरूप विस्मृत होकर के ये दुखमय दावानल में अनंत काल पीड़ित होकर के आप वहां पहुंचे। ये तो एक अचिंत अगम्य है, तो अजस्र अश्रु धारा प्रेमानंद धारा बहती है और राधा रानी भी रोती है, खूब रोती, फिर छाती में भर लेती है राधा रानी। चिर निवृत्ति, चिर आनंद, अखंड आनंद सिंधु में नित्य काल के लिए वहां पहुंच गए हैं। फिर राधा रानी उसको मुख में अपने मुख से तांबुल दे देते हैं। अब उन्होंने ऐसे देना नहीं, मुख में मुख दे करके, मुख में मुख दे करके तांबुल देते हैं, चर्बित तांबुल। ये स्वीकृति है। ये है वहाँ, ये मंजरी वहाँ ऐसे हैं, वहाँ स्वतंत्र रूप से साधन करके जाना। फिर जाके समस्त सखिया मंजरी को ले जाते हैं, सब आरती उतारते हैं, सब सब सखिया बाजा बजाते हैं, गाना गाते हैं, नृत्य करते हैं, माने जश्न मनाते हैं। जश्न, यहाँ जैसे जश्न कहते हैं ना, तो जश्न मनाते हैं। वो सखी को सिंहासन में बैठा करके सब आनंद उल्लास है, नृत्य करते हैं, नृत्य कला आदि इत्यादि के द्वारा उनको अभ्यर्थना करते हैं, आरती उतारते हैं सब। इस तरह से ऐसे वो नित्य लीला वो परंपरा से प्राप्त साधन पद्धति के द्वारा वहां पहुंच सकता है। यह है मामला, है ना, है ना। इसीलिए वो अभी नहीं है तो इस जन्म में अगर वो परंपरा नहीं मिला है, ऐसा नहीं कि साधन करके वो साधन वृथा गया, बोलता ऐसा वृथा जाता नहीं है, ऐसा नहीं है, वृथा जाएगा नहीं वो साधन। अरे कभी अभी तो तुम अनर्थ का घर में पड़े हो, अभी ऊपर जाओ ना, प्रेम तक पहुंचो ना। अरे प्रेम तक पहुंचने में कितना लाखों जन्म बीत जाता है। ऐसा तुमने सोच लिया अभी मंजरी स्वरूप, आगे प्रेम तक पहुंचो ना। श्रद्धा, साधु संग, भजन क्रिया, अनर्थ निवृत्ति, निष्ठा, रुचि, आसक्ति, ये आसक्ति दशा है, साधन दशा, साधन। यहाँ प्रेम नहीं, प्रेम नहीं, प्रेम तो बहुत पीछे की बात है। साधन दशा के प्रथम अवस्था, प्रथम प्रेम के प्रथम स्पर्श जो होता है साधन भक्ति दशा। इस दशा में जाने से क्या स्थिति होती है? नहीं, एक पल के लिए भगवत चरण से मन हटता नहीं है। किसी भी अवस्था में मन जागतिक कोई विषय वस्तु पदार्थ में उसका मन अच्छा लगता ही नहीं है। हर समय भगवत चिंतन में एक स्वाभाविक तल्लीनता, तन्मयता, खा रहे हैं पी रहे हैं, नशा जैसे जैसे बहुत मदिरा पी लिया है, ऐसे नशा में रहते हैं। साधन भक्ति दशा, उसके बाद भाव भक्ति प्रेम वो अलग छोड़ दो वहां। अरे यहाँ तक पहुंचो पहले, हमारा तो मन ही लगते नहीं है। बैठे आसन में मन दिल्ली बम्बई भाग रहा है, थोड़ा भजर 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 थोड़ा सा माला करके हो गया आज का भजन, चलो फिर ये करना है वो करना है वो करना है। इसीलिए
ये ज़्यादातर ये जो आनंद में किल्लोल, ये जो माधुर्य, वहाँ का जो माधुर्य और ये सब सुन कर के साधक की एक रुचि उत्पन्न हो जाती है कि लीला में प्रवेश करने की। तो सबसे पहले वो गुरु के लिए खोजते हैं, गुरु कहाँ मिलेंगे, और संयुक्त गुरु तो मिल नहीं पाते हैं, भगवत बुद्धि भी नहीं हो पाती है, तो ना यथार्थ नाम हो पाता है, और उसमें फिर भगवत बुद्धि के बिना गुरु अगर भगवत बुद्धि,
तो वो तो वृथा थोड़ी जाती है। जहार कोमल श्रद्धा से कनिष्ठ जन क्रम क्रम सेव भक्त होइबे उत्तम। ये कोमल श्रद्धालु है, गुरु में उतना तीव्र निष्ठा नहीं, उतना ईश्वर बुद्धि कर नहीं पाते हैं, बस सांसारिक दृश्यमान जागतिक वस्तु पदार्थ के प्रति आसक्ति भी गई नहीं है, उसको क्या स्थिति होती है? क्या वृथा जाती है ना? ये पहुंचेगा, पहुंचेगा, अवश्य पहुंचेगा। जहार कोमल श्रद्धा से कनिष्ठ जन क्रमे क्रमे सेह भक्त होइबे उत्तम। ऐसा नहीं, क्रम क्रमे क्रम जाएगा, अवश्य जाएगा। एक बार वो पैनल में एक बार नाम आ गया तो अवश्य सीरियली वो चलता रहेगा। ऐसे नहीं वृथा जाने वाला है नहीं, वृथा जाता नहीं है।
नाम की कृपा से जो
महाराज जी समझो एकलव्य थे तो वो द्रोणाचार्य से उन्होंने बिना दीक्षा लिए सारी विद्या प्राप्त कर ली उन्होंने उनकी मूर्ति बना के। तो अगर समझो कि गुरु ने किसी शिष्य को दीक्षा नहीं दी पर शिष्य ने उसको गुरु मान लिया है और उसके उनके आज्ञाओं पे चल रहा है और सब विद्या प्राप्त कर रहा है, तो उन, उनकी गति क्या होगी?
देखो, अगर अनन्य निष्ठा है तो बहुत दूर तक जा सकता है। हमारे चैतन्य चरितामृत में कहते हैं, दीक्षा पुरस्चर्या विधि अपेक्षा न करे, जिह्वा स्पर्श आचंडाल सबारे उद्धारे। महाप्रभु ने कृपा करके जो नाम शक्ति समन्वित करके वायुमंडल में छोड़ दिया है, ये नाम जो भी ग्रहण करेगा उसका कल्याण होगा। गुरुकरण का अगर गुरुकरण हुआ नहीं, सदगुरु का चरण सान्निध्य प्राप्त करने का उसका जीवन में मौका ये थोड़ी है। जोर करके तुम सदगुरु प्राप्त कर लोगे, ढूंढ के तुम प्राप्त कर लोगे, और प्राप्त करके साधन करके तुम निकाल जाओगे, ऐसा थोड़ी होता है। ये तो भगवत कृपा सापेक्ष है। तो क्या करोगे? नहीं, नाम का आश्रय करो और भगवान को गुरु मानो, राधा रानी को गुरु मान लो। जब तक ऐसे गुरु चरण सान्निध्य प्राप्ति नहीं होती है, राधा रानी को अपना गुरु मान करके और इन नाम को तुम पकड़ लो।
तुमको इसी जन्म में तुम्हारा कम से कम तुम्हारा संसार बंधन से तो तुम मुक्त हो सकते हो, प्रेम प्राप्ति कर सकते हो। इतना सामर्थ्य है नाम में। दीक्षा पुरुष चर्चा विधि अपेक्षा ना करे, जिह्वा स्पर्श आचंडाल सबारी उद्धारे। आचंडाल मतलब चंडाल से लेकर ब्राह्मण तक जिह्वा स्पर्श मात्र सबको उद्धार करने में समर्थ है। ऐसा नहीं वृथा थोड़ी जाती है। एकलव्य थोड़ी गुरु गुरुकरण किया था। ध्रुव महाराज क्या गुरु ढूंढने गए थे जंगल? ध्रुव महाराज घर छोड़ के जब चले गए भगवत प्राप्ति के लिए, वो जानते ही नहीं गुरु क्या है, गुरुकरण करना है। गुरु ढूंढने थोड़ी गए थे, गुरु स्वयं आ गए थे उनके पास। नारद ऋषि आ गए, भगवान जान गए इसका समय हो गया। ये आधार जो है एकदम शुद्ध आधार है। अब ये भगवत प्राप्ति इसके जीवन का एकमात्र उद्देश्य, कायमन वचन से ये भगवत शरणागत हो करके आप हरिभजन के लिए ही निकल गया है। इसको कृपा जरूरी है। नारद ऋषि को भेज दिया, तुम जाके कृपा करो। तब नारद ऋषि आए हैं कृपा करो। ऐसे सदगुरु आ जाते हैं, सदगुरु तुम्हारे द्वार पर आ जाएंगे। पागलों के ढूंढो नहीं, यहाँ वहां कान फुकाओ नहीं, बड़े बड़े बात सुन करके जहां तहां कान फुकाना नहीं। माइक में आजकल तो मंत्र हो रहा है, ऐसा गुरुकरण होता है क्या जाने भगवान जाने। हमारा वेद मार्ग जो है ऐसा तो पद्धति कहीं हमने सुना नहीं है, माइक में दीक्षा दे देते हैं,
आपने जो बताया था एक बार कि।
ऐसा थोड़ी होता है। गुरु को विधान है, एक दीक्षा लेने में कम से कम ए, ए, दो चार घंटा तो लग ही जाता है, कम से कम पाँच छह घंटा तो लगता है सिर्फ सही विधि अनुसार दीक्षा मंत्र देने के लिए। एक दिन लग जाता है, उसका बहुत सारे अनुष्ठान करना पड़ता है, ऐसा थोड़ी होता है।
होम यज्ञ
यज्ञ करते हैं, फिर पूजा पाठ होम आदि करते हैं, बैठाते हैं, शुद्धिकरण आदि सब नाना प्रकार। ऐसा थोड़ी होता है। आजकल तो ऐसे ही मंत्र दे, हम जैसे गुरु बन जाते हैं, ऐसे हम जैसे गुरु बन जाते हैं। अरे ऐसा गुरु बनाने से क्या होता है? साला दोनों ऐसे लोभी गुरु लालची चेला, दोनों नरक में ठेला ठेला, क्या होगा कल्याण क्या होगा? ऐसा थोड़ी होता है। गुरु सब कोई थोड़ी हो सकता है। गुरु बोलिए।
महाराज जी सिर्फ एक ही प्रश्न है, कहीं भी जाते हैं तो लोग यही बोलते हैं अगर आप पात्र होंगे तो आपके ऊपर कृपा होगी, आप आगे बढ़ सकते हैं। हमें पात्रता समझनी भी नहीं है, हमें सिर्फ पात्र बनना है।
वाह,
अब वो कौन बनाता है, कैसे बनाता है, वो ये तो बता देते हैं पात्र बनने के बाद कृपा हो जाएगी, लेकिन पात्र कैसे बने ये कोई
ना ना ऐसा नहीं। पात्र बनने का बाद कृपा होगी तो पात्र थोड़ी बनता है वो। वो तो बनने का उसका शक्ति कहाँ?
हाँ
अगर पात्र बनने का शक्ति उसमें रहता तो संसार चक्र में थोड़ी भ्रमित होता है?
जी जी।
ऐसे हो तो अपात्र को पात्र बराबर है ना। जब शरणागत तो हो जाते हैं, जब उसमें उनके अंदर जब महत्पुरुष की कृपा से उनके अंदर ये जागृति हो गई है चेतन सत्ता की कि हमको ये संसार चक्र से मुक्त होना है, भगवान के साथ हमारा नित्य संबंध है, ये उनके बोध हो जाता है। तो जाके कम से कम इतना करना चाहिए कलयुग में हरिनाम का आश्रय ले लो, आप इधर उधर भटको मत। हाँ, आप नाम आश्रय करके, नाम में कोई दोष नहीं है, इसमें कोई गुरुकरण का भी कोई आवश्यकता है नहीं। जो नाम आपको अच्छा लगे वो नाम का आप रटते रहो, और जिसको जो भगवान के जो स्वरूप को तुमको अच्छा लगे उस स्वरूप को तुम गुरु मान करके चलो। मान लो राधा रानी का अच्छा लगे, राधा रानी के गुरु मान लो, तो चित्त शुद्धि भी हो जाएगा। फिर समय पर गुरु तुम्हारे पास आ जाएंगे, वो भगवत स्वरूप है, वो जानते हैं इसका समय हो गया, गुरु आ जाएंगे तुम्हारे द्वार पर। ये सत्य है, वो तो भगवान है ना, वो ऐसा दूसरा कोई पदार्थ तो थोड़ी है। इसलिए
तो महाराज जी जो आपने बताया समय आने पर गुरु आ जाएंगे, इसका मतलब जब आप पात्र बन जाएंगे तब गुरु आएंगे,
ना ना, ये तो
इसका अर्थ ये हुआ?
जब पात्र ना, आप तो नाम का आश्रय किया है ना, आप तो शरणागत हो गए ना।
नहीं नहीं आपने नहीं, हर हर चीज में एक समय का बंधन आपने दे दिया कि समय होगा तब वो होगा। ये समय का
तो अभी आप चाहते हैं, अभी एक पौधा लगाए हैं, आप बोलते फल अभी क्यों नहीं होगा? अरे भाई पौधा लगाए, उसके लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा, पानी देना पड़ेगा, उसको खाद देना पड़ेगा, उस समय आएगा तब।
ईश्वर चाहे तो कर सकता है। नहीं नहीं महाराज,
हाँ, पेड़ वृक्ष अच्छा ठीक हो रहा, देखना जो वृक्ष ठीक हो रहा है कि नहीं है।
पौधा महाराज जी पौधा खाद वृक्ष ये माया का हुआ, लेकिन अगर उसकी कृपा हो जाए तो अभी सब हो जाएगा।
हम्म हम्म। तो वो कृपा तो यार आपको जोर करके तो होता नहीं है, हाँ, वो तो भगवत इच्छा का आपको समर्पित होना ही पड़ेगा।
नहीं तो वही मैं पूछ रहा हूँ, नहीं महाराज जी वही मैं पूछ रहा हूँ, इस चीज के लिए जब कृपा की बात आती है वो यही बोलते हैं आपको पात्र होना पड़ेगा तब कृपा होगी।
हाँ। आपको पात्र नहीं, आप शरणागत हो जाएंगे, आप आप उनके ऊपर छोड़ दीजिए, आप अपना विचार मत करिए, आप अपना विचार ही छोड़ दीजिए, आप अपना ऊपर विचार ले लेंगे तो फंस जाएंगे। मत चित्त सर्वदुर्गानि मत प्रसादात् तरिष्यसि अथ चेत्तम अहंकारात् न श्रोष्यसि विनंक्ष्यसि। गीता में भगवान जब बहुत सारे उपदेश किए हैं अर्जुन को, ये काम करो, ये करो, करो, ज्ञान योग, कर्म योग, हर योग, नाना प्रकार योग संबंध में बोले हैं। अष्टादश अध्याय में क्या कहते हैं? ये नहीं कहते हैं, उल्टा कह रहे हैं। मच्चित्त सर्वदुर्गानि मत प्रसादात् तरिष्यसि अथ चेत्तम अहंकारात् न श्रोष्यसि विनंक्ष्यसि। अर्जुन तुम हृदय में हमको धारण करके चुपचाप पड़े रहो, और कुछ इधर उधर चिंतन नहीं करना। मत सर्व दुर्गानि मत प्रसादात् तरिष्यसि, समस्त दुर्गति से मेरी कृपा से तुम पार लगा दोगे, मेरी कृपा से, तुम्हारी चेष्टा से नहीं। अथ चेत अहंकारात, अगर तुम अहंकार के कारण न श्रोष्यसि, मेरी बात नहीं सुनते हो, विनंक्ष्यसि, तुम नष्ट हो जाओगे, अपने चेष्टा के द्वारा तुम वहां पहुंच नहीं पाओगे। ये अचिंत्य अगम्य है, यहाँ शरणागत समर्पित तो होना ही पड़ेगा। यहाँ अगर बोले हम पत्र बनेंगे, हम कुपात्र है, झंझट में पड़ने का क्या है? हम कुपात्र हैं, अच्छे पात्र हैं, जो भी हैं हम तुम्हारे हैं। हे राधा रानी हम तुम्हारे हैं, आप आप तुम जानो, आप तुम जानो, हम तुम्हारे शरण में हैं। बस आप राखो मारो, तुम जानो, हम तुम्हारे शरणागत है। तुम शरणागत पालक, हम तुम्हारे शरणागत है। बस अब तुम जानो। बस जीव के हाथ में कुछ है नहीं। तमेव शरणं गच्छ सर्वभावेन भारत तत्प्रसादात् परं शांति स्थानं प्राप्य शाश्वतम। अर्जुन सर्वतभावे तुम उनके शरणागत हो जाओ, तत्प्रसादात उनकी कृपा से तुम उस परम शांति पद को प्राप्त करोगे। तुम्हारे चेष्टा के द्वारा होना संभव नहीं है, समर्पित हो जाओ, है ना। ये बात है। पात्रता आपने उतना झंझट में क्यों पड़ रहे हैं? हम कब पात्र बनेंगे? समर्पित, अभी समर्पित हो जाओ, अभी बस हम समर्पित हैं, अब तुम जानो। हम बहुत पाप किया है, अच्छा किया है, और भी करेंगे, हम तुम्हारे शरणागत है, तुम हमको बचा लेना। हम ये गारंटी नहीं दे रहे हैं और पाप नहीं करेंगे, तुमको हम गारंटी नहीं दे पाएंगे। अब तुम जानो, हम तुम्हारे शरणागत है। तुम अगर हमको तुम शरणागत पालक हो तो हमारे हृदय से तुम्हारे हमारी जो अज्ञान ग्रंथि खोल दो, हमारी प्रवृत्ति को नष्ट कर दो, हम तुम्हारे शरणागत हैं। झमेला में क्यों पड़ना चाहते हैं? कब हम पात्र बनेंगे? पात्र बनने के लिए हमको क्या क्या करना चाहिए? झंझट में पड़ने का क्या जरूरत है? और पढ़ के भी कोई काम नहीं होगा। शरणागत हो जाइए। तमेव शरणं गच्छ सर्वभावेन भारत। अर्जुन सर्वत भाव से उनके शरणागत हो जाओ। तत्प्रसादात उनके कृपा से, तुम्हारी चेष्टा से नहीं। परम शांति स्थानं प्राप्त शाश्वतम, परम शांति को तुम प्राप्ति करोगे। जय जय श्री राधे।
निताई गौर।